पूर्वत्तर रेलवे के दौरा ट्रेन की स्पीड बढ़ाने के लिए स्टेशन ओपर 80 करोड की लागत से ब्लॉक सिंगनल लगाया जाएगा जिसके संबन्द में पूर्वत्तर रेलवे के सीपियारों पंकश कुमार सिंग ने बताया कि पूर्वत्तर रेलवे निरंतर अधुनी की करण की तरफ बढ़ रहा है जिसमें ओचुमेचिक ब्लॉक सिंगनल सामिल है छप्रा से लेकर बारबंग की सीतापुर से भुचवल तक औचुमेचिक ब्लॉक सिंगनल लगने के लिए कारेश स्विकृत हुआ है जिसमें 1000 करोड की धनरासी लगेगी और केंद सरकार से 80 करोड रुपए मिला है जिसके लिए 6 टेंडर किया जा चुका है जिसमें से 3 पर सिंगनल में हर किलो मीटर पर सिंगनल होता है इससे एक ब्लॉक सेक्षन में एक समय एक साथ कई ट्रेने जा पाएंगी और लाइन की चमता बढ़ेगी इससे हम लोग याक्षियों की मांग को पूरा कर पाएंगी ट्रेनों की कोचिस को बदला जा रहा है और ने अधुन की युक तसली पर कोचिस लगाया जा रहा है उन्होंने बताए कि ब्लॉक सिंगनल लगने से ट्रेन की स्पीड को 130 किलो मीटर पर चला जाएगा इस संबंध में गुरक पूर्णियों से बात करते हुए पुरतर रिल्वे के से प्यारों पंकच कुमार सिंग ने कहा पुर्वत्तर रिल्वे निरंतर आधुनी की करण की ओर आगे बढ़ रहा है और इस दिशा में जो है एक नया कदम पुर्वत्तर रिल्वे ने बढ़ाया है वो है आटोमेटिक ब्लॉक सिंगनलिंग को लेकर चप्रा से लेकर बारा बंकी जो मुख्य मार्ग है रेलवे का प्रवुतर रेलवे का इसके अलावा सीता पुर से बढ़वल इस सेक्षन में आटोमेटिक ब्लॉक सिग्नलिंग लगाने के लिए जो कार है वो शुक्रित हुआ है लगब एक हजार करूर का कार शुक्रित हुआ इसके लिए इस बजट जो अभी आया है इसमें 80 करूर रुपए के कारे के शुरुआत के लिए मिले हैं इसमें कुल 6 अलग-अलग टेंडर किये जाने हैं जिसमें से तीन टेंडर में एजेंसी फिक्स होने के परकरिया चल रही है तीन और टेंडर फ्लोट करने की तयारी च जाती है यह लाइन कपश्टी यानि कि शम्ता जैसे अब ही क्या होता है कि ऑन एन एवरेज जो एक ब्लॉक सेक्षन होता है वाट से 10 किलोमेटर का होता है और उसमें अगर एक टेंडर ब्लॉक सेक्षन में जाती है स्टेशन से तो जब तक अगले स्टेशन पर रिसीव नह ही मिलता है यानि कि एट a time इक block section में एक यह cosa सकती है तो इससे line की जो शमता है हो इंक्रीज हो जाती है हम ज्यादा टेने सेम infrastructure में चला पाएंगे तो यात्रियों की मांग जो है टेन चलाने की वो पूरी कर पाएंगे दूसरा जो सबसे बड़ा फायदा है जो हम लोग बार-बार स्पीड बढ़ाने को लेकर कारिक करते रहते हैं इसमें जैसे ट्रैक से रिलेटेड वर्क जो होता है उस पे काफी अत्तकार हो चुका है जो पुराने बावन कीजी के रियल और स्लीपर थे वो बदले जा रहे हैं इसके लिए इस बजट में भी साड़े चार सो करोड रुपय मिले हैं जिससे की जो पुराने रिल है पुराने स्लीपर उनको बदल गया हम अच्छी कैपेश्टी के नए रिल नए स्लीपर लगा सकें साथी साथ जो दूसरा पार्ट होता है इसका होता है रोलिंग स्टॉक का यानि की लोको मोटिफ्स एंड कोचेस तो जो लोको से हम लोग साथ से ज्यादा रेक लचबी कोचे से चला रहे हैं तो यह कोच भी आई स्पीट पर चलने के लिए के वर एक जगह है वह है सिगनल जहां पर काम होने के बाद हम लोग इस रूट की स्पीट बढ़ा कर 130 किलोमेटर प्रग्धेंटे कर पाएंगे तो सिगनल के ल लेंगे एक तो शम्ता बढ़ेगी ज्यादा टेन हम चला पाएंगे और दूसरी स्पीड भी बढ़ेगी तो ज्यादा स्पीड में टेन ही चलेंगी तो हम लोग टाइम भी रिस रिस्चेडूल कर पाएंगे